हेलो वीवर्स अन्बोक्सिंग इंडिया में आप सब का स्वागत है और मैं हुम्रान आज मेरे पास यह पर जो डिवाइस है बहुत ज्यादा खास डिवाइस है जा दूस्तों लाबा की दरफ से यह डिवाइस है लाबा ब्लेज और 64GB इंटर्नल स्टोरेज है और वो भी स्मार्टफोन को अन्बॉक्सिंग करके और रिव्यू रखेंगे तो इस वीडियो का अपन तक जरूर देखेंगा और चैनल पर नहीं होड़े चलों को सब्सक्राइब नहीं क्या निचे दिए रैट विटों को क्लिक करके चलों को सब्सक्राइब कर देजिए साधी साथ ब ब्राइनिंग के साथ में बड़े एक्षर में ब्लेज लिखा गया है और इस स्मार्टफोन के लोगो यहां पर देखने को मिल रहा है डिवाइज में थीन कलर है जैसे के ब्लेक रैड एन ग्रीन यह थीन कलर में फिलहाल मार्केडमी डिवाइज अवैलेबल है लावा इसका प्राउडले इंडियान है स्टेग लिखा गया है और यहां पर प्राइस मेंशर किया गया है 9600 रुपीस लेकिन इससे वी काफी कम है डिवाइस की खीमत जो आगे इस वोडियों में शेयर करने वाला हो बॉक्स के पीचे है डिवाइस के लिडिंग पॉइंट्स जैसे की प कि बड़ी एक्वालिटी का डिस्प्ले प्रोवाइट कर दिया गया है सभी चीज़े यहां पर मेंशन किया गया है जो आगे डिटेल्स के साथ मैं आप लोगे साथ जरूर शेयर करूंगा तो गया इस वीडियों को आपन तक जरूर देखिएगा और गेन कहरा हो कि चैनल प के देखते हैं बॉक्स कांटेंट किया कुछ दिया गया है और गईज वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक लाइक जरूर कर दिजिए और यह से ही अन्बॉक्स करेंगे क्या कुछ इस बॉक्स के удив 제가 करेंगे और यहां पर एक स्क्शन उपर वाइट खिय отправने गया है और टाइप सी केवल दिया गया है काफ़ी अची बात है और ये एक अड़ाप्टर देखने को मिलता है टैन वर्ड का चलिए इस परडिक्शन से डिवाइस को निकालते है और ये जो मेरे पास कलर है देख सकतो बहुत ही बड़िया आकरशिक लुक्स के साथ ये स्मार्ट फोन दे लेक्सक्तोर ट्रिपल डिया गया है ऐफोन जैसा लुक्स इस स्मार्ट फोन में दिया गया है बैक बोड़ी में फिंगर्पिन स्केनर है लावा का ब्रांडिंग बैक बोड़ी में देखने को मिलता है और काफ़ी बड़िया बिल क्वालड़ी है इस स्मार्ट फोन की और ग दिया गया है, बहुत ज्यादा अच्छा फिनिशिंग इसी स्मार्टफोन में देखने को मिल रहा है, और डिवाइस काफी हद तक Realme C35 की डिसाइन की तरह देखने में लग रहा है, डिवाइस की साइड में, बॉल्म आपन डाउन वेटन, पावर वेटन है, नीचे की तरफ द ब्लेक कलर है, रेड कलर है, उससे भी शेयर करूँगा, क्योंकि मुझे डिवाइस काफी ज्यादा पसंद आया है, और डिवाइस की वेट भी इतना ज्यादा नहीं है, 187 ग्राम के आसपास इस फोन की वेट है, 8 mm तिकनेस के साथ ये डिवाइस है, तो लाइट वेट है, औ तिन डिजाइन के साथ ये डिवाइस है, और आपको इसी स्मार्टफून की लुक्स डिजाइन बिल्क लेड़ी कैसा लग रहा है, नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए, और अगर अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो के लाइक करें, और मुझे प्रीमियम डिवाइ यहाँ को साथ इसी स्मार्टफून की डिस्प्ले यहाँ पर नजर आ रहा है, और काफी लाज इस्क्रीन है, 6.5 इन्चेस का, होड़ी प्लास इसी स्मार्टफोन में डिस्प्ले धिया गया है, IP security का उप्योग किया गया है, 720 to 1600 का पिक्सल से, काफी बड़ीया कलर अगर आ इसी smartphone की display में हमें देखने को मिल रहा है काफी बड़िया smooth experience देफिनेट देगा इस smartphone की display और 269 पी पे रखा गया है तो device के price range के हिसाब से इस smartphone में एक अच्छा quality का display provide कर दिया गया है gaming वगरा खेलते हो या फिर videos देखते हो आपको बड़िया experience मिलेगा इसी lava blaze smartphone में और display price range के हिसाब से अच्छा है आप चलिए बात खेले लेते हैं इसी smartphone की performance के बारे में device speed के मामले में gaming के मामले में किसा रहेगा इसी smartphone में हमें दिया गया है 3GB RAM and 64GB internal storage RAM ROM management बहुत ही ज्यादा अच्छा है अपने price के दम पर जो यहाँ पर RAM ROM management दिया गया है बहुत ज्यादा मुझे अच्छा लगा क्योंकि 3GB मिलना और 64GB मिलना वो भी under 9000 बड़िया बात बन जाती है और इसके लावा device में Android 12 दिया गया है यहाँ पर latest Android operating system दिया गया है device में याद रखिएगा Midirect का इस smartphone में प्रोसेजर दिया गया है Midirect Helio A22 एक क्वार्ट कर प्रोसेजर है 2 GHz क्लॉक स्पीड के साथ में 12 एनम फब्रिगेशन में यह ओक्ठक और प्रोसेजर है और GPU के बावर बात करूँ पावर वी आर जी एट तिरी चूर जी प्यू दिया गया है तो प्राइस त्रेंज के इसाफ से जो यहाँ पे performance मिलेगा gaming के मामले में speed के मामले में बढ़िया देखने को मिलेगा Midirect Helio A22 काफी हद तक अच्छा प्रोसेजर है लेकिन इतना भी बढ़िया नहीं आउर इस्टेंग performance जैसा नहीं रहेगा फुल डेपेकप यहाँ पे आपको इसी स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा लावा का बेटरी लाइफ काफी हद तक अच्छा रहता है और इसी स्मार्टफोन में डेफिनलि आप लोगो एक अच्छा बेटरी लाइफ देखने को मिलेगा इसी Lava Blaze स्मार्टफोन में और गाइस बैटरी के मामले में आप लोग को बता दू डिवाइस जो है वो 100 डेज इसके रिप्लेस्मेंट के साथ में आता है आपके हाथ से घर जाता है फट जाता है डिवाइस तो डिवाइस के अंदर आपको फ्री में प्रोवाइट कर दिया जाएगा लावा की तरफ से इसी स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले वगरा तूट जाता है तो और चलिए डिवाइस को यहाँ पर जो फिंगरपिन स्केनर है से सेट कर लिया है और देखते है और डिवाइस में फिंगरपिन स्केनर फेस अनलोक सबी ऑप्शन अफालेवल है और फिंगरपिन स्केनर दो सेकंड डेफिनली लगएगा यहाँ पे अनलोक होने में एक सेकंड दो सेकंड लग जाता है इतना ज्यादा फास्ट नहीं है fingerpinne scanner लेकिन face unlock काफिया तक फास्ट है और फिर भी fingerpinne scanner डिवाइस में दिया गया है और मुझे खास करके काफिया अच्छा लगा क्योंकि इस price point पे इतना कुछ बड़ी है इस specifications और वो भी laba की तरफ से मुझे definitely यह जो device यह बहुत ज्यादा पसंद आया है price range के इसाब से और चाहिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इसी smartphone की camera इस specifications के उपर इस smartphone में हमें triple rear camera देखने को मिलता है जिया दोस्तों back body में यहाँ पर देख सेकत हो 13 megapixel का triple rear camera देखने को मिलता है और device में 8 megapixel का front facing camera दिया गया है तो device की यहाँ पर कुछ photos क्लिक करके देखेंगे device के साथ में और किस तरह की से perform करता है definitely यहाँ पर देखने को कुशिश करेंगे आपका अलग-अलग यहाँ पर option देखने को मिल जाता है vivid mode जैसा आप photos क्लिक कर पाओगे और यहाँ पर तरह तरह की option विडियोग्राफी के मामले में 720 सपोर्ट करता है front facing and rear camera के साथ में और यह कुछ photos 8 megapixel selfie camera बहुत बड़ी है amazing यहाँ पर quality output देखने को मिल रहा है device के rear camera बहुत बड़ी है guys 13 megapixel के हिसाब से amazing यहाँ पर हमें photography देखने को मिल रहा है जो यहाँ पर result है काफी अच्छा है और खास करके daylight and यहाँ पर outdoor condition में device बड़ी अपरफॉर्म करता है low light indoor condition में टिक टाक होके परफॉर्म करता है लेकिन खास करके outdoor and daylight में घजब का performance इस smartphone की camera में हमें देखने को मिल जाएगा और guys मुझे यह जो smartphone हेलावा blaze fast temperature में camera के मामले में काफी ज़्यदा impressed किया और मुझे जो output यहाँ पर result मिला camera के मामले में मैंने सोचा नहीं था इस तरीगी कि हमें camera performance भी देखने को मिलेगा इसी लावा smartphone में और चलिए दूस्तों फिलहाल बात कर लेतें इसी smartphone की price के बारे में और price range के इसाफ से device कैसा है चलिए रिव्यू करते है इस smartphone में हमें एक ही variant देखने को मिलेगा जो है 3GB RAMN 64GB internal storage और इसी लावा blaze smartphone की इंडिया में price रखा गया है 8,699 रुपीज याने almost 8,700 का यह device है और price range के इसाफ से specifications का देखा जाए तो लावा blaze यह जो smartphone है definitely price range के इसाफ से बहुत अच्छा device है 3GB RAMN 64GB internal storage दिया गया है finger print scanner face unlock 13 Megapixel का triple rear camera 8 Megapixel का selfie camera देखने को मिलता है मिलेटे के लिए A22 quad core रुपसर दिया गया है टोगी का हरज clock speed के साथ में device में हमें 6.56 इंचेस का HD plus IPS LCD देखने को मिलता है 5000 mAh बैटरी तो सभी अंगल से देखा जाए price range के इसाफ से एक value फॉर्माने product बन जाता है और मुझे खास करके device काफी ज़्यदा अच्छा लगा लेकिन तोड़ा सा processor में मुझे कमी लगा लेकिन बाकी overall देखा जाए device काफी हद तक अच्छा है तो यहीं है दोस्तों लवब ब्लेज स्मार्टफोन के अंबॉक्सिंग और इसी स्मार्टफोन की बारे में उम्मीद है आप सबको वीडियो ज़रू बसंदा होगा अगर वीडियो पसंदा है तो प्लेज वीडियो के लाइक कर दियो चैनल को सब्सक्राइब ने के सब्सक्राइब कर दिजिए और अपने दोस्तों के साथ इसी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा तब देख लिए बाई टेक क्यारां जाहे हिंद